राधे राधे एवरिवन आज की वीडियो में हम जानेंगे कि इस वर्ष यानि 2023 में हमें कार्तिक स्नान का उद्यापन कब करना है और उद्यापन हमें कैसे करना है यानि कार्तिक स्नान के उद्यापन के विशे में संपूर्ण जानकारी आज की वीडियो में मिलेगी देखे ज चाहे हम सनान का संकल पले या हम वरत का संकल पले तो जब तक हम उद्यापन नहीं करते हैं हमारा संकल पूर्ण नहीं होता है तो जैसे वरत का उद्यापन किया जाता है उसी तहरे से कार्तिक सनान का भी उद्यापन किया जाता है उद्यापन का मतलब है कि हमें कुछ दान करना तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपने पूरे कार्तिक महीने सनान किया है, कार्तिक के सनान का उद्यापन हमें कैसे करना है, तो सबसे पहले जान लेते हैं कि उद्यापन कब करना है, कार्तिक सनान का जो उद्यापन है, उसमें हमें पंडित पंडिताईन को जिम साड़ी सूट जब आप लेंगे तो नीला और काला रंग नहीं लेना है उसके अलावा कोई भी रंग आप ले सकते हैं तो यहाँ पर हमने एक साड़ी ले ली है अब साड़ी के साथ साथ आप सिंगार का सामान ले लेंगे तो आप चाहें तो 5 चीजे, 7 चीजे, 9, 11, 16 सिंगा कितना भी सिंगार आप ले सकते हैं, या आप चाहें तो सिर्फ आप एक बिंदी का पत्ता दे सकते हैं, या बिंदी या महंदी दो चीज दे सकते हैं, मतलब सिंगार का कुछ भी सामान आपको देना है, दो चीज, चार चीज, एक चीज, या सोला सिंगार, जितने आपका सामर उसी साथ से आप दे दीजेगा, लेकिन कम से कम एक बिंदे का पता जरूर जरूर देना, तो हमने साड़ी ले लिया है, सिंगार का सामान हमने ले लिया है, उसके साथ ही हमें कोई भी गरम कपड़ा जरूर देना होता है, आप गरम जुराबे दे सकते हैं, या आप चाहें तो आप गरम सूट भी दे सकते हैं जैसे आज किल गरम सूट जादा तर लोग पहनते हैं तो आप चाहें तो आप गरम सूट भी दे सकते हैं अगर जिसको आप जिमा रहे हैं वो गरम सूट पहनते हैं तो आप गरम सूट दे सकते हैं नहीं तो आप साड़ी दे दीजिए और गरम पेंट शर्ट का जोड़ा लिया है, ये गरम है, तो इसलिए अलग से गरम कपड़ा लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अगर आप नॉर्मल पेंट शर्ट का जोड़ा दे रहे हैं, तो उस पर आप गरम जुराबे रख सकते हैं, मफलर आप ले सकते हैं, यानि कोई भी एक कपड़ा आपको देना है, अभी सर्दियों का मोसम चल रहा है, तो गरम कपड़े के दान का विसेस महतव होता है, इसलिए आप कम से कम गरम जुराबिन तो जरूर दान करें, उसके साथ ही हम दक्षिना रख देंगे, जैसे आप भी आपका समर्त है, उस इसाथ साथ से आप बहुत महतव होता है, तो सनान में लोटा जरूर दान किया जाता है, तो आप चाहेतो पी टल का, टामबे का या स्टील का लोटा ले सकते हैं, लोटे में हमें चावल भरने हैं, तो इस तरह से चावल भर के आप देदीजिएगा, और इतना अगर आप नहीं कर सकते हैं तो गिलास में आप चावल भरके दे दीजेगा तो इस तरह से हम देंगे और अगर कवारी लड़की ने स्नान किया है अगर कवारी लड़किया कवारी कन्या स्नान करते हैं तो बस वो एक लोटा चावल का भरके दे देती है इतने में भी उनका उध्यापन हो जाता है एक लोटा या एक गिलास चावल लेके दान कर देंगी और बाकी जो लोग कर रही हैं जो महिलाएं वो पंडित-पंडिताईन के कपड़े देंगी सिंगार का सामान, बरतन देंगी बरतन सारे नहीं हो पाएं तो एक गिलास या एक लोटाप दे दीजीगा खाने का सामान हमें जरूर देना है आगर पंडित पंडिताईन आपके घर पे आके खाना खाके जा रहे हैं तो सबसे अच्छी बात है लेकिन आगर वो आपके घर पर नहीं आ सकते हैं तो आप खाने के नाम की मिठाई दे सकते हैं मठी दे सकते हैं उसके बाद सारे के उपर से हम वार के मिनस देंगे हाज जोड लेंगे अब जब आप कार्तिक पूर्णिमा के दिन सुबह सुबह तुलसी जी का और पथवारी का पूजयन करेंगे तब यह सारा सामान हमें वहाँ पर पास में ही रखना है तो जो भी आपने दान दक्षिना का समान निकाला है वो अपनी पथवारी की जब आप सुबह पूजा करेंगे पथवारी का और तुलसी जी का तो पास में ही रखेंगे पथवारी जी को तुलसी जी को सारा समान आप समर्पित करेंगे उसके बाद आप ये सारी चीज़े पंडित-पंडिताईन को दान देंग इनके घर ये सामान पहुँचा सकते हैं या आप मंदिर में भी ये सामान पहुचा सकते हैं भगवान विश्णू और माता लक्समी के निमत हम ये दान करते हैं बहुत जादा सवाल पूछा जाता है कि अगर कवारी लड़कियां कार्तिक स्नान कर रही है तो उद्यापन कैसे क करेंगे तो कवारी लड़कियां कार्तिक पूर्णिमा के दिन एक लोटा चावल उसके उपर दक्षिना रख देंगी 10 रूपे 20 रूपे 50 रूपे जितने भी हो और वो मंदिर में चढ़ा के आएंगी पंडिजी को दे देंगी एक लोटा चावल नहीं ले सकते तो एक गिल ले लिजेगा नया गिलास या नया लोटा लेना है ताकि आप वहीं पर उसको दान करके आजाएंगे कवारी लड़कियों के लिए बस इतना ही बहुत होता है जान लेते हैं कि इस वर्ष यानि 2023 में कार्तिक पूर्णिमा के दिन किया जाता है और इस वर्ष यानि 2023 में कार् 27 नमबर दो बजे तक कार्तिक पूर्णिमा रहेगी तो कार्तिक पूर्णिमा या कोई भी पूर्णिमा हो उसका वर्ष चंदर्मा के आनुसार किया जाता है तो 26 तारिक को 26 नमबर को जब हम शाम को चंदर्मा को अरग देंगे उस समय पर पूर्णिमा तिति होगी तो जो वरत करेंगे वो 26 नमबर के दिन वरत करेंगे और जो लोग कारतिक पूर्णिमा का वरत कर रहे हैं वो 26 नमबर के दिन ही कारतिक सनान का उध्यापन भी कर देंगे अगर आप पूर्णीमा तिति का वरत नहीं करते हैं सिरफ आप सनान दान कर रहे हैं तो फिर आप 27 नवंबर को उध्यापन कर सकते हैं अगर आप 26 तारी को किसी का अणवस उद्यापन नहीं कर पाए हैं तो भी आप 27 नमंबर को कार्थिक सिनान का उद्यापन कर सकते हैं उद्यापन में जो जरूरी चीजे थी वो मैंने आपको बताई हैं इसके अलावा आप सामान कितना भी बढ़ा सकते हैं आप चाहें कितना भी दान कर सकते हैं लेकिन जो मुख्य मुख्य चीजे थी जो चीजे जरूरी थी वो मैंने आपको बता दी आई होप कार्तिक सनान के उद्यापन से लेकर सारे डाउट सापके किलियर हो गए होंगे लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं में रिप्लाई करने की पूरी कोसिस करूँगी अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और हम महिलाए घर में तीस तोहार कैसे करते हैं ये देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जै श्री कृष्णा राधे राधे